गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन उम्मीद करती हूँ सभी कुशल मंगल होंगे। तो आइए आज मैं फिर हाजिर हूँ नए पाठ के साथ। बच्चों, आपको पता है हिंदी में स्कॉलरशिप को क्या बोलते हैं? नहीं, वजीफा। वजीफा वो धन है जो जो बच्चे पढ़ने में होशियार होते हैं, प्रथम आते हैं और गरीब परिवार से होते हैं। वो आगे की पढ़ाई नहीं कर सकते हैं तो उसके लिए उनकी पढ़ाई नहीं रुकनी चाहिए। तो सरकार अपनी तरफ़ से, सरकार तो कभी कभी ये निजी संस्थाएँ भी होती हैं जो अपनी तरफ़ से कुछ धनराशि देती हैं उनकी पढ़ाई जारी रखने के लिए। तो इस धनराशि को wazifa कहा जाता है। तो आज जो हम पाठ पढ़ने जा रहे हैं, उसका नाम ही है wazifa kisko। अब wazifa kisko ये इसलिए कहा है कि एक ही परिवार, जो गरीब परिवार है और उसमें दो भाई बहन हैं तो भाई छोटा है, बहन बड़ी है और दोनों प्रथम आते हैं। अब उन, वो जिस संस्था में वो थे, उस संस्था के नियमानुसार कि एक परिवार में अगर दो बच्चे प्रथम आते हैं तो wazifa जो है वो एक को ही दिया जाएगा। तो होता क्या है कि जो परिवार के लोग हैं वो चाहते हैं कि बेटे को मिले और इसके लिए वो बहुत तर्क करते हैं कि बेटे को, जो छोटा भाई था दीपू, उसको wazifa दिया जाए। लेकिन दीपू जो है वो इस बात से काफी दुखी था कि अगर मुझे wazifa मिला तो मेरी बहन के साथ अन्याय होगा। इसलिए संस्था वालों ने अपना नियम तोड़ दिया और दोनों भाई बहनों को जो है वो wazifa दिया। आइए अपनी टेक्स्ट बुक निकालिए, हाथ में पेंसिल लीजिए। अब हम इस पाठ के माध्यम से जानेंगे कि किस तरह संस्था ने अपना नियम तोड़ा और दोनों को जो है वो इनाम मिले। चलिए शुरू करते हैं पाठ। निकालिए अपनी बुक, सूर्य किरण, हाथ में पेंसिल ले रखें और पाठ छः। बच्चों, आपको शंका होगी कि हमने पाठ पाँच क्यों नहीं पढ़ा, तो आपको एक भेजा हुआ था, स्कूल ग्रुप में भेजा हुआ था कि हमारे कुछ लेसन जो हैं वो इस बार पाठ्यक्रम से निकाल दिए गए हैं, इसलिए फिफ्थ वाला जो लेसन है वो हमने इस वर्ष के लिए पाठ्यक्रम से निकाल दिया है। इसलिए हम सीधे अभी लेसन नंबर सिक्स पढ़ेंगे और इस बार जो एग्ज़ाम होंगे, हाफ ईयरली का जो एग्ज़ाम है, उसके लिए ये लास्ट लेसन है। चलिए शुरू करते हैं।
दीपू, तुम वजीफे के लिए चुन लिए गए हो। मुख्याध्यापक ने जब घोषणा की तो दीपू खुशी से उछल पड़ा, सर, क्या मैं घर जा सकता हूँ? उसे ये समाचार दीदी को बताने की जल्दी हो रही थी। ये जो मुख्याध्यापक है, ये प्रिंसिपल को कहा जाता है। उन्होंने घोषणा की कि दीपू तुमको जो है वो इनाम दिया जाएगा, तुम चुन लिए प्रथम आए हैं, इसलिए वजीफे के लिए। वजीफा मैंने आपको बताया बच्चों कि आगे पढ़ने के लिए धनराशि तो उसके लिए तुम्हारा नाम चुन लिया गया है। और दीपू भागा कि सर मैं जाऊँ घर में, मुझे मेरी दीदी के पास जाना है। उन्हें दीदी को ये समाचार सुनाना था। अरे छुट्टी तो होने दो, अभी अभी तो दस मिनट बचे हैं, कहकर मुख्याध्यापक दूसरी कक्षा की तरफ़ चले गए। बच्चों ने दीपू को घेर लिया। कोई पीठ थपथपाकर उसे शाबाशी दे रहा था तो कोई उसका हाथ पकड़कर बधाई दे रहा था। बच्चों, आप भी ऐसा करते हैं ना, अगर किसी को प्राइस मिलता है, किसी को इनाम मिलता है तो आप भी उसे खींचते हैं, कॉन्ग्रेट्स करते हैं, बधाई देते हैं। वैसे ही उसके दोस्त भी कर रहे थे। दीपू बार बार दीवार पर टंगी घड़ी देख रहा था। हाँ भाई, जल्दी तो होगी ही, मिठाई जो खानी है। नंदू ने उसे चिढ़ाया, हमें खिलाएगा कि नहीं? खिलानी होगी खिलानी होगी। सारे बच्चे ज़ोर मचाने आपने सुना, आप अभी कि कोई किसी लड़के को ऐसे प्राइस मिलता है तो बोलते हैं पार्टी चाहिए पार्टी चाहिए। तो वे बेचारे बोल रहे थे कि हमें मिठाई खिलानी होगी आपको। तभी छुट्टी की घंटी बजी, दीपू ने अपना बस्ता उठाया और बच्चों के घेरे से जल्दी से निकल कर घर की तरफ़ भागा। बच्चों, ये क्यों भागा घर की तरफ़? क्योंकि उसको अपनी दीदी को बताना था, इसलिए। दीदी दीदी, बस्ता खूंटी पर टांग कर, ये खूंटी बेटो बच्चों जो घर होते हैं, कच्चे मकान होते हैं, उसमें कील लगाई होती है और वहाँ कुछ भी बाहर से आते हैं तो उसमें लटका देते हैं। वह दीदी को आवाज़ देने लगा, अभी आती आती है दीदी, पर तुम क्यों उससे मिलने के लिए उतावले हो रहे हो? माँ ने पूछा। माँ बोलती है कि तुम इतने उतावले क्यों हो रहे हैं? दीदी आ रही है। अम्मा, आज दीदी के कारण मुझे ये wazifa मिला। अब मैं शहर में विद्यालय में जाकर पढ़ सकूँगा और फिर बड़ा अधिकारी बनूँगा। अब ये बोलता है, दीपू बोलता है कि माँ, मुझे आज wazifa मिला है, मेरी नाम घोषणा की है और वो दीदी की वजह से मिला है। हाँ बेटा, बड़ा अधिकारी बन जाना, पर क्या मिला तुझे wazifa? ये क्या होता है? मतलब मेरी पढ़ाई का पूरा खर्चा अब वे लोग उठाएँगे। बच्चों, ये है वजीफे का मतलब कि मेरी पढ़ाई का पूरा खर्चा अब वे लोग उठाएँगे। दीपू बोला, वे कौन भाई? ये कौन कह रहा है? माँ कह रही है। पिताजी ने अच्छा ये पिताजी ने पूछा, ये कौन है भाई? तब पिताजी ने कमरे से अंदर आ, आकर पूछा। पिताजी बाहर से आए और बोलते हैं, ये कौन है भाई? पिताजी, छह महीने पहले एक संस्था से कुछ लोग विद्यालय में आए थे। ये कुछ समाज सेवी संस्थाएँ होती हैं जो गरीबों को मदद करती हैं। तो ये लड़का जो है वो अपने पिता को समझा रहा है कि कुछ छः महीने पहले कुछ संस्था के लोग विद्यालय में आए थे। ये संस्था के गाँव के लायक और होनहार बच्चों को चुनकर उन्हें wazifa देती है, जिससे वे बच्चे जितना चाहें आगे पढ़ सकेंगे। पढ़ने का सारा खर्चा संस्था उठाती है। बच्चों, आपके भी देखा कंपटीशन होते हैं, कभी कभी आपने देखा होगा बाहर के लोग आते हैं, आपको पेपर देते हैं, बाद में आपको प्राइस डिक्लेयर करते हैं। तो वैसे ही ये संस्था है और ये चुन रही थी कि जो बच्चे पढ़ने में होशियार हैं और गरीब हैं वो उनको wazifa देंगे। तो उन्हें तो उन्होंने तुम्हें कैसे चुना? पिता पिताजी ने कहा। अब पिताजी ने कहा कि बेटा ठीक है, लेकिन तुम्हें कैसे चुना? पिताजी, उन्होंने हमारे पिछले तीन साल के अंक देखे और एक परीक्षा भी ली, जिसमें गणित, विज्ञान, भाषा और सामान्य ज्ञान के प्रश्न पूछे पूछे गए थे। बच्चे, यहाँ पे गणित मैथ्स को कहा, मैथ को कहा जाता है, विज्ञान, साइंस, भाषा यानी आपकी हिंदी, इंग्लिश जो भी है, लैंग्वेज को कहा जाता है, और सामान्य ज्ञान, जनरल नॉलेज। तो उन्होंने कहा कि उन्होंने एग्ज़ाम लिया था और ये जो है वो इस, ये जो प्रश्न पूछे गए थे। मुझे पिछले तीन सालों से लगातार औसत सत्तर प्रतिशत, सत्तर का मतलब होता है सेवेंटी अंक मिल रहे हैं। इस परीक्षा में तो मुझे अस्सी प्रतिशत अंक मिले, इसलिए मैं सभी विद्यार्थियों में प्रथम रहा। कह रहा है कि मैं दो तीन सालों से तो मैं एवरेज, उन्होंने बताया कि सेवेंटी परसेंट मिल रहे थे, लेकिन ये जो एग्ज़ाम इन्होंने लिया उसमें तो मुझे एटी परसेंट मिले और मैं सब विद्यार्थियों में प्रथम रहा। प्रथम का मतलब होता है फर्स्ट रहा। ये आ, सब दीदी के कारण ही हुआ। वे रोज मेरी पढ़ाई से सहायता करती थी। अब उन्होंने कहा कि ये जो वो लड़का कह रहा है, दीपू कह रहा है कि ये जो मुझे मार्क्स मिले ये सब मेरी दीदी की वजह से मिले, क्योंकि वो रोज मुझे पढ़ाती थी।
हाँ हाँ पर ये कौन लोग हैं? कहाँ से आए हैं? हमें भी तो पता होना चाहिए, पिताजी ने कहा। पिताजी बोल रहे थे कि हैं कौन लोग, हमें पता तो चलना चाहिए। बच्चों, मेरी बुक में आपको जैसा भी दिखाई दे, आपको सुनना है। आप अपनी बुक में पेंसिल रखते जाएँ और मैं जो बोल रही हूँ उसको सुनते जाएँ। मेरी बुक को आपको देखना नहीं है, क्योंकि आपके पास बुक है। अरे हाँ उन्होंने उस समय बताया था कि जो बच्चा चुना जाएगा, वे उसके घर वालों से आकर मिलेंगे। अब जब पिताजी ने पूछा कि वो लोग हैं कौन, हमें भी तो मिलना चाहिए, तब दीपू ने कहा कि पिताजी, उन्होंने कहा था कि जो प्रथम आएगा, वो लोग उनके घर घर आएँगे और उनके घर वालों से भी मिलेंगे। ठीक है, मिलकर देखेंगे, पर तेरी दीदी क्यों नहीं आई अभी तक? मैं तो कब कब की आई हूँ, बस मेरे मेधावी भाई का भाषण सुन रही थी, मुस्कुराती हुई दीदी बोली। यहाँ पे बच्चों मेधावी होते हैं, बहुत बुद्धिमान। तो वह कह रही है, मैं तो कब से आ गई थी, लेकिन मेरे बुद्धिमान भाई का मैं भाषण सुन रही थी। ओ दीदी ओ दीदी कह ओ दीदी ओ दीदी, कहकर दीपू दीदी से लिपट गया। मुझे पता था कि wazifa तुम्हें ही मिलेगा, दीदी गर्व से बोली। अब दीदी को भी थोड़ा प्राउड फील होने लगा कि मैंने पढ़ाया है और उसे wazifa मिल रहा है, वो प्रथम आया है। जब तुमने पढ़ाया तो कैसे नहीं मिलता? अरे हाँ दीदी, वे लोग तुम्हारे कन्या विद्यालय में भी तो गए थे, नतीजा आया कि नहीं? तुम्हें wazifa तो मिला ही है। पूरे विद्यालय में तुम जैसी होशियार लड़की है ही नहीं। बताओ ना, आया नतीजा? देखो भाई उसकी तारीफ कर रहा है कि मेरी बहन को तो पक्का मिलेगा, क्योंकि तुम बहुत होशियार हो। हाँ, मैं भी अपने विद्यालय में प्रथम आई हूँ, दीदी ने बताया। दीपू यह सुनकर दीदी का हाथ पकड़ कर नाचने लगा। अब उसको वो उसको मिला था, उससे तो वो खुशी था ही था, लेकिन जैसे उसने अपने बहन के बारे में मिला पता चला, तब तो वो उसका हाथ पकड़कर नाचने लगा। ओ दीदी, अब हम दोनों खूब पढ़ेंगे, शहर में दोनों साथ रहकर पढ़ाई करेंगे। दीपू दीदी से फिर से लिपट कर सपने देखने लगा। अब उसको लगा अब मैं शहर जाऊँगा, अब वो बड़े बड़े सपने देखने लगा। नहीं दीपू, मुझे कौन पढ़ने देगा, दसवीं तक पढ़ लूं यही बहुत है, उदास स्वर से दीदी बोली। बच्चे, ये उस समय की बात है जब लड़कियों को ज़्यादा पढ़ाया नहीं जाता था, उन्हें शहर नहीं भेजा जाता था। ये उस समय की बात है, इसलिए वो बोल रही है कि मुझे दसवीं तक हो जाएगा तो ही बड़ी बात है, उसके बाद मुझे कौन शहर भेजेगा।
ठीक ठीक ही तो है, लड़कियों को कौन पढ़ाता है ज़्यादा? सर, सरकारी कानून नहीं नहीं होता तो कब की शादी करा देते? पिताजी बोले और आँगन में खाट पर बैठ गए। आप पिताजी जी ने जब सुना कि दीदी ऐसा बोल रही है तो वो बोलते हैं कि हाँ ये तो सही बात है। ये सरकारी दबाव था कि बाल विवाह नहीं करना है, वरना अभी तक तो शादी कर दी होती। ठीक ही कर दी होती। तभी माँ खीर का कटोरा लेकर आई और बोली, ले दीपू, तुझे वजीफा मिला है ना? भगवान को भोग लगा कर लाई हूँ। अब देखिए यहाँ पर उसमें ये जो पुराने समय में ना बच्चों, लड़की, लड़का पर बड़ा भेदभाव था कि नहीं लड़के ही पढ़ने चाहिए, नहीं लड़कों को ही आगे, क्योंकि ये वंश की वृद्धि करते हैं। तो इनका बड़ा ये था, लड़कों को ही ज़्यादा पढ़ाया जाता था और लड़कियों को नहीं। तो देखिए अभी माँ ने भी खीर लाई और कहा कि मैंने भगवान को भोग लगाया, दीपू तुम खा लो, जो कि वजीफा के लिए नाम तो उसकी बहन का भी चुना गया था ना। अम्मा दीदी को वजीफा मिला है, उसे भी दो। इसे वजीफा? लड़कियों को क्या करना है वजीफे का? देखा, जैसे उसके पिताजी सोच रहे थे, वैसे ही माँ भी सोच रही है। पिताजी सोच रहे हैं कि सरकारी दबाव ना होता तो कब से शादी, कब की शादी कर दी होती। और माँ कह रही है कि इसको वजीफा मिला तो क्या फ़ायदा? लड़कियों को क्या करना है वजीफे का? अर्थात आगे तो पढ़ना ही नहीं है। क्यों? दीपू आगे कुछ बोलता पर दीदी ने उसे चुप करा दिया। क्योंकि दीदी जानती थी आ, समाज के रिवाज। माँ पिताजी की को खीर देने चली गई। दीपू को ये सब देखकर सुनकर बहुत बुरा लगा लग रहा था। दूसरे दिन सुबह सुबह स्कूल के मुख्याध्यापक और उसके संस्था के लोग दो महिलाएँ और एक पुरुष दीपू के घर आए। ये हैं दीपू के पिताजी मुख्याध्यापक ने बताया। आइए बैठिए। अरे लल्ली, दूसरी खाट तो ले आओ, ले आ और अम्मा से चाय बनवा कर ला, पिताजी बोले। पहले बच्चों खाट वगैरह में ही बिठाया जाता था, चेयर, टेबल, सोफे तो अब अब हैं, उस ये गरीब परिवार भी था और दूसरा। दीदी ने खाट बिछाई, दीपू ने उस पर दरी बिछाई। दरी यानी खाट पर जो चद्दर जैसी बिछाई उसे दरी कहा गया। आपका लड़का बड़ा होनहार है, इसे हमने वजीफे के लिए चुना है, आपकी सहमति चाहते हैं। सहमति का मतलब है अनुमति, कि हम ये लड़का बड़ा होशियार है और इसके हम इसे हमने चुन लिया है, आप अब आपकी अनुमति हमें चाहिए।
जी, पूरी सहमति है। अब उसके पिताजी बोलते हैं हाँ हम तो तैयार हैं। पिताजी बोले, निम्मो का घर भी यही है ना? अब वो जो संस्था के लोग और मुख्य अध्यापक आए थे, वो बोल रहे हैं कि वो दीपू की बहन का नाम है निम्मो। वो बोल रहे हैं कि निम्मो भी तो का घर भी यही है ना? एक महिला ने मुख्य अध्यापक से मुख्य अध्यापक से पूछा। तो ये मुख्य अध्यापक एक जो महिला उनके साथ, जो संस्था की महिला थी, वो साथ में आई थी। अब उसने जो है वो मुख्य अध्यापक से पूछा कि ये जो निम्मो लड़की है, ये भी, उसका भी तो यही घर है ना? तो उन्होंने कहा, जी हाँ निम्मो इनकी ही बेटी है, क्या उसे भी चुना गया है? मुख्य अब ये बात मुख्य अध्यापक को नहीं पता था, क्योंकि उनकी बहन जो है वो दूसरे स्कूल में थी। जी हाँ दूसरी महिला मुस्कुराती हुई बोली, पर एक परिवार से एक ही बच्चे को wazifa दे सकते हैं, संस्था के पुरुष सदस्य ने कहा। अब संस्था के लोगों ने कहा कि एक ही परिवार में दो हैं, लेकिन हमारा जो नियम है, उस नियम के अनुसार हम एक ही बच्चे को wazifa दे सकते हैं। ठीक है, फिर दीदी को ही दीजिए, दीपू झट से बोला। अरे नहीं नहीं, लड़कियों को पढ़ाने की आवश्यकता नहीं, आप दीपू को ही wazifa दीजिए, दीपू के पिता बोले। देखा आपने, उन्होंने कहा कि लड़की है, इसको ज़रूरत नहीं है, आप लड़के को ही दीजिए। अगर दीदी की पढ़ाई से मैं मेरी रोज मदद नहीं करती, अगर दीदी पढ़ाई में मेरी रोज मदद नहीं करती तो मैं कभी नहीं जीतता। दीदी के हमेशा अस्सी प्रतिशत अंक आते हैं, दीपू बोला। इसका अर्थ है कि दीपू से अधिक होनहार निम्मो है, उस पुरुष ने कहा। निम्मो तभी चाय लेकर आई। निम्मो बताओ, क्या तुम पढ़ना चाहती हो? पुरुष सदस्य ने निम्मो से पूछा। जी हाँ, मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ ताकि गांव-गांव जा सकूँ जहाँ कोई भी डॉक्टर या कोई सरकारी सरकारी आरोग्य केंद्र नहीं है, वहाँ के लोगों का इलाज कर सकूँ। देखा बच्चों, इस लड़की के कितने बड़े बड़े सपने हैं कि मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ, लेकिन मैं ऐसी जगह काम करूँगी जहाँ उस एरिया में डॉक्टर नहीं है, आरोग्य केंद्र नहीं है, मैं वहाँ का, वहाँ के लोगों का इलाज करूँगी। अरे लड़की भी कहीं डॉक्टर बन सकती है? पिताजी चिल्लाए। अब उनके पिताजी को गुस्सा आया कि वो ऐसा क्यों बोल रही है, लड़की क्या डॉक्टर बनेगी? क्यों नहीं बन सकती? दीदी पढ़ाई में अच्छी है, सबकी मदद करती है। आप गिर पड़े थे तब दीदी ने ही रोज पट्टी बदल कर आपकी सेवा की थी, है ना अम्मा? दीपू भी अब निडर हो गया। अम्मा ने हाँ मैं सिर हिलाया। अब दीपू, इसने जो उसके भाई ने जो है वो तो एग्जाम्पल दे दिया कि क्यों नहीं पढ़ सकती है, जब आप गिर गए थे तो आ, मेरी दीदी ने तो आपकी पट्टी दीदी ही तो लगाती थी।
अब क्या करें? चारों सदस्य आपस में बोले। अब ये जो चार संस्था के लोग उन्होंने आए थे, उन्होंने कहा कि अब क्या किया जाए? ये चारों जो हैं वो परेशान हो गए क्योंकि एक ही परिवार के दो हैं। अब बेट, ये जो है घर वाले नहीं चाहते बेटी को मिले, लेकिन बेटा चाहता है कि नहीं मेरी दीदी को मिले। अब ये आपस में कर, विचार करने लगे कि क्या किया जाए। दीदी को ही अब क्या करें? ये चारों सदस्य आपस में बोले, दीदी को ही wazifa दीजिए, मुझे तो पिताजी पढ़ाएँगे ही, पर पैसों की कमी का बहाना बनाकर दीदी का विद्यालय छुड़वा देंगे। देखो, बच्चों को भी, इस बच्चे को भी पता है कि मेरे लिए तो ये कैसे भी करके पैसे दे देंगे, लेकिन दीदी का स्कूल ज़रूर छुड़वा देंगे। दीपू बार बार अनुनय कर रहा था। अनुनय का मतलब है रिक्वेस्ट करना, प्रार्थना करना। हम एक दो दिन बाद फिर आएँगे, कहकर वो जाने लगे। दीपू उनके पीछे पीछे जाकर यही कहता रहा, दीदी को ही wazifa दीजिए। पिताजी दो दिन गुस्से में चुप रहे। अम्मा निम्मो को डांटने की कोशिश करती रही, पर दीपू उन्हें चुप करवा करवा देता। दो दिन बाद संस्था के चारों लोग वापस आए। दीपू, उन्होंने दीपू और निम्मा दोनों को बुलवाया। हमारी संस्था फिर जब चार दिन बीत गए, ये लोग चले गए संस्था के लोग, फिर चार दिन के बाद फिर से आए और फिर से इन दोनों भाई बहनों को बुलाया। हमारी संस्था ने निश्चय किया है कि wazifa निम्मो को, निम्मो के बोलने के बाद वो थोड़े रुक गए। तो नहीं नहीं, ये सही नहीं है, पिताजी बीच में ही बोल पड़े। अब उन्होंने निम्मो का नाम जैसे ही सुना उनके पिता ने, तो उन्हें गुस्सा आने लगा और उन्होंने आधी ही बात सुनी और बोल पड़े कि नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ये सही है। दीपू उछल कर ताली बजाने का। अब दीपू के तो दिल की बात हो गई, वो तो नाचने लगा कि नहीं, यही सही है। शाबाश दीपू, एक महिला बोली, वाकई तुम नेक और सही बात कहते हो दीपू, इसलिए निम्मा के साथ साथ हम तुम्हें भी wazifa देंगे। अब उस महिला ने जो है वो बाद में कहा कि जब वो बहुत खुशी से नाचने लगा तब उसने कहा कि नहीं दीपू, शाबाश, तुम सही इंसान हो, तुम, तुम्हारी जो बात है वो सही है, इसलिए हम तुम्हें भी wazifa देंगे। पर आपका नियम, दीपू हैरान होकर बोला। अब दीपू को पता था कि इनका नियम है कि एक परिवार में दो, दो बच्चों को नहीं दिया जाता, एक को ही दिया जाता है।
तो तब उन्होंने आंसर दिया कि, उत्तर दिया, हमने न्याय के लिए इस बार नियम को एक तरफ़ कर दिया है। वे सभी एक सुर में बोले, अब सब एक साथ बोलने लगे, नहीं, हम, हमने न्याय के लिए अपने नियम को साइड में कर दिया, अर्थात तोड़ दिया। दीपू खुशी से दीदी के गले लग गया। अब दोनों भाई बहन खूब पढ़ना माँ ने कहा, अब दोनों उन्होंने कहा जाते जाते दोनों जो है वो उनको गले से लगाया संस्था के लोगों ने और कहा कि दोनों भाई बहन खूब पढ़ना। माँ ने कहा, पिताजी भी अब बात समझ गए थे। अच्छा ये जो दोनों को दोनों, अब दोनों भाई बहन खूब पढ़ना, ये माँ ने कहा, उन्हें गले से लगा लिया और कहा कि दोनों खूब पढ़ना और पिताजी को भी अब बात समझ में आ गई कि दोनों भाई बहन माँ पिताजी के चरण, दोनों भाई बहनों ने माता पिता के चरण छुए। जब बच्चों, जब उन्होंने देखा कि संस्था वालों ने दोनों को दिया तो माँ भी समझ गई और उनके पिताजी भी समझ गए कि नहीं, लड़कियों की पढ़ाई भी उतनी ही आवश्यक है जितनी की लड़कों की। और ये इन्होंने दोनों भाई बहनों ने अपने माता पिता के चरण छुए। तो बच्चों, ये था पाठ और पाठ का ये सारांश होता है, ये जो मैंने आपको बताया था, ये वही बात है कि ये जो पूरे पाठ का सार है, वो इतने पैराग्राफ में लिखा है कि एक निजी संस्था द्वारा बाल तथा कन्या विद्यालय में एक परीक्षा ली गई। कन्या विद्यालय जहाँ उनकी बहन पढ़ती थी, वहाँ पर एक परीक्षा ली गई और उस संस्था के नियमानुसार परीक्षा में प्रथम आने पर छात्र छात्रा, ये देखिए छात्र मतलब लड़का, छात्रा मतलब लड़की को wazifa दिया जाता था, जिससे वे सरकारी खर्च पर जितना पढ़ना चाहें पढ़ सकें। दीपू तथा उसकी दीदी अपने अपने विद्यालय में प्रथम आए। संस्था के नियमानुसार एक परिवार में से एक ही बच्चे को wazifa मिल सकता था। दीपू के माता पिता बेटे को wazifa दिलवाने के लिए अनेक तर्क दे रहे थे। दीपू अपनी दीदी के प्रति होने वाले इस अन्याय से दुखी था। अंत में संस्था वालों ने अपने नियम को तोड़ते हुए दोनों भाई बहन को wazifa देना स्वीकार कर लिया। बच्चों, मैंने आपको बताया है कि हर पाठ का कोई ना कोई संदेश, कोई ना कोई उद्देश्य होता है आपको पता, आपके पाठ्य पुस्तक में देने के लिए। तो इस पाठ का ये संदेश है कि स्त्री शिक्षा समाज की उन्नति के लिए महत्वपूर्ण है। और ये वचन है कि एक शिक्षित स्त्री पूरे परिवार को शिक्षित कर सकती है, ये थॉट होता है। तो आपको जब भी हिंदी का अगर थॉट बोलना है तो उस वक्त आप ये बोल सकते हो और ये ये इस पाठ का संदेश है। व्याकरण की एक दृष्टि से ये शब्द दिए होते हैं, इनको संज्ञा वाले कौन कौन से शब्द हैं सर्व, इनको आप पढ़ लिया करो, क्योंकि आपको कभी भी अंडरलाइन करने आएगा तो या अगर ये आपने पढ़ा है कि सर्वनाम है तो उसने ब, तुम, तुमको, मैं, तो आपको ये जो है वो याद रहेगा कि किसको अंडरलाइन करना है और कौन सा सर्वनाम है। तो आप इसको पढ़ के रखा करें, हर लेसन में है आपके। दूसरा है, ये विद्यालय शब्द जो हैं, ये वाले शब्द आपको कठिन शब्दों में लिखने हैं। एक है विद्यालय, एक केंद्र, ये वाले ये वाले गलत हैं, ये नहीं लिखने हैं आपको। अभी ये गलत भी नहीं कहा जा सकता, ये पुराने शब्द हैं, इनको बदली करके नए शब्द हैं। तो हमें जो है वो नया पढ़ना है, पुराना नहीं पढ़ना है। तो ये अब अंदर पहले हम ऐसे लिखते हैं, अब हम ऐसे लिखते हैं, पहले छः ऐसे लिखते हैं, अब ऐसे लिखते हैं। तो आपको ये वाले शब्द और ये वाले शब्द, ये लिखने हैं और ये लिखने हैं, ये कठिन शब्द है, ये तीन बार अपनी नोटबुक में लिखने हैं। उसके बाद मौखिक प्रश्न, मौखिक प्रश्न के वन वर्ड और टू वर्ड में आंसर आपको आ, ये सामने ही लिख लेंगे, इसको नोटबुक में लिखें और ये वाले आप इसमें ही लिखें। ये वाले क्वेश्चनों के आंसर नोटबुक में लिखें क्योंकि आपके एमसीक्यू क्वेश्चंस होते हैं और उसमें ये पूछे जाते हैं। बच्चों ने दीपू को क्या क्यों घेर लिया? बच्चों आपको पता होना चाहिए, अभी हमने लेसन पढ़ा है, क्योंकि वो प्रथम आया था। wazifa किसकी ओर से दिया जा रहा था? संस्था की ओर से। वजीफे के लिए किस किस विषय की परीक्षा ली जाती है, ली जाती, ली गई थी? गणित, भाषा, सामान्य ज्ञान आदि। तो ये जो अंत में किसके wazifa मिला, तो दोनों भाई बहन को। ये क्वेश्चन के आंसर का मैं पीडीएफ भेजूंगी, आप उसमें से पहले आप खुद लिखें, उसके बाद पीडीएफ में चेक कर लें कि आपने गलत लिखा है या सही लिखा है। जितना भी टेक्स्ट बुक में है वो आपको पेंसिल से लिखना है, जो आपको नोटबुक में है उसमें आप बॉल पेन यूज़ कर सकते हैं। ये वाले क्वेश्चन आपको नोटबुक में लिखने हैं और ये ये एक दो तीन चार, ये और ये वाले पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ये बारह शब्द जो है आपको तीन बार नोटबुक में लिखने हैं, कठिन शब्द। और ये वाले जो क्वेश्चन आंसर हैं ये आप इसमें ही लिखें। आपको समस्या इस बात की है बच्चों, ध्यान दें हर बात का। आप कहते हैं कि आप जब आंसर लिखते हो तो आपको जगह कम पड़ जाती है। बच्चों ये बुक्स प्रिंट हैं, हम सिर्फ इतना कर सकते हैं कि एक तो आप राइटिंग थोड़ी अपनी छोटी करें, दूसरा आप यहाँ से लिखना स्टार्ट करें, पीछे से लिखना स्टार्ट करें।
और ये सब क्वेश्चन के साथ नहीं होता, किसी किसी के साथ ऐसा होता है तो आप पीछे से लिखना स्टार्ट करें। अगर आपको ऐसा लगता है कि यहाँ से लिखना स्टार्ट करने के बावजूद भी जगह कम पड़ रही है, नहीं आ रहा है, तो आप वो वाला आंसर जो है वो नोटबुक में लिख लें। अगर नोटबुक में आप लिख रहे हो तो लिखें क्वेश्चन नंबर टू ख। अगर आपको ऐसा लगता है ख बहुत बड़ा है तो आप उसमें लिख लें, नंबर प्रॉपर दें और क्वेश्चन के साथ लिखें। और यहाँ पर आप लिखते हैं कि इन नोटबुक, तो समझ में आएगा कि ये वाला आंसर जो है वो आपने नोटबुक में लिखा है। उसके बाद कोई कोई क्वेश्चन के अगर आपको डायरेक्ट क्योंकि से स्टार्ट करना है तो आप वैसा भी कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है। किसी किसी क्वेश्चन में क्वेश्चन से स्टार्ट करना ही अनिवार्य होता है तो ही आंसर प्रॉपर आता है, सेंटेंस फॉर्मेशन प्रॉपर होती है। लेकिन किसी किसी में क्वेश्चन की आवश्यकता नहीं होती है, आप सीधे ही क्योंकि से भी स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद ये वाला, ये आपके लिए अप, ये वाले जो हैं आप मुख्याध्यापक ने क्या घोषणा की, ये आप खुद करोगे बिना मम्मी पापा की हेल्प के। आप खुद ये सारे जितने भी एमसीक्यू क्वेश्चन हैं आप किसी की मदद नहीं लें। अगर आपको लगता है कि मुझे नहीं आ रहा है तो एक बार लेसन फिर से पढ़ें। उसके बाद संवाद किसने किससे कहे ये भी आपको आ जाने चाहिए बच्चों। ये ये जो सेंटेंस दिए हैं, हाँ भाई जल्दी तो होगी, मिठाई जो खानी है, तो ये किस, ये वाक्य किसने किससे कहे, तो लिखना है ये वाक्य दीपू के दोस्तों ने दीपू से कहे। क्यों कहा? क्योंकि दीपू प्रथम आया था, उसे वजीफे के लिए वजीफे के लिए चुना गया था। सेम वैसे ही मुझे कौन पढ़ने देगा, मीनू ने कहा है ये आपको मैंने भेजे हैं आंसर इसके, लेकिन आप इसको खुद करने की कोशिश करें। उसके बाद ढूंढकर निम्नलिखित वाक्यांश के लिए पाठ में से ढूंढकर एक शब्द लिखें। अब बच्चों आपको इसको अनेक शब्दों के लिए एक शब्द चुनना है। स्वास्थ्य की जांच के लिए स्थापित केंद्र, ये देखिए आप भी पढ़ा था हमने, आरोग्य केंद्र आपकी टेक्स्ट बुक में है, वहाँ से आपको ढूंढ कर जो है शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखना है। आप पढ़ोगे तो आ जाएगा। अच्छे लक्षणों वाला मेधावी, आपको टेक्स्ट बुक में ही है और ये अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है। एक इन वाक्यों को कोष्टक के दिए गए काल तथा क्रिया शब्द लगाकर पूरा करें। अब आपको यहाँ से लेना है और यहाँ पर उसे यहाँ पर ये काल है और क्रिया क्रिया का मतलब है देना, उठाना देना, उठाना, मिलना, जाना, लाना, ये क्रिया शब्द है और ये काल है। तो आपको यहाँ से शब्द उठाने और यहाँ भरने हैं। देखिए, उसे यह समाचार दी, उसे ये समाचार दीदी को देना, आगे भूतकाल। तो देना आप लिखोगे यहाँ पर तो भूतकाल क्या आता है? है, था, गा। तो भूतकाल है तो क्या लिखोगे? था। वेरी गुड, आता है। उसके बाद वैसे ही मेरी पढ़ाई का खर्चा संस्था उठाना भविष्य काल। मेरी पढ़ाई का खर्चा संस्था उठाएगी, ग आना चाहिए क्योंकि भविष्य काल है। तो बच्चों ये आप आ, काल देखना, वर्तमान है तो है लिखना, भविष्य है तो ग लिखना, ग आना चाहिए। उठाएगी, जाएगी, चलेगी, खाएगी, तो भविष्य काल। और चलता था, आता था, जाता था, पढ़ता था, तो भूतकाल। पढ़ता है, चलता है, लिखता है, बोलता है, तो वर्तमान काल। और ये देखो, लाना है, लाना वर्तमान लाना है, जाना था, जा, जाएगा, जाना है तो जाएगा, ऐसे आ जाएगा। उसके बाद उठाना है तो उठाएगा, लाना भूतकाल है तो लाना था। निम्मो चाय लाई थी, सेंटेंस आप देखें प्रॉपर बनना चाहिए। निम्मो चाय लाना था, ये सेंटेंस गलत हो जाएगा क्योंकि ये ग्रामर है, ग्रामर में भाषा का बहुत ध्यान रखा जाता है। तो निम्मो चाय लाई थी। उसके बाद समुच्चय बोधक। बच्चों अगर ये आपको आ जाएगा तो ठीक है, अगर आपने लास्ट ईयर पढ़ा होगा, अगर नहीं आएगा तो हम इसके बारे में उचित समुच्चय बोधक इन वाक्यों को पूरे करें। आ, अगर नहीं आएगा तो आप इसे रहने दें, जब हमारा रिवीजन या नेक्स्ट ग्रामर हम शुरू करेंगे उस वक्त भी हम इसको पढ़ लेंगे ग्रामर, क्योंकि ये लेसन ख़त्म होने के बाद आगे हम ग्रामर और राइटिंग स्किल ही पढ़ने वाले हैं। गांव के लायक होनहार बच्चों का चुनाव होता था।
गाँव के लायक और होनहार, ऐसा वाक्य जिस, ऐसा कोई शब्द भरना है जिससे वाक्य जुड़ता है। मैं कल स्कूल नहीं आई क्योंकि मुझे बुखार था। तो ये जो क्योंकि शब्द आया बच्चों, इससे हमारा वाक्य जो है वो जुड़ा है। तो समुच्चय बोधक का मतलब होता है वाक्य को जोड़ना। ये देखिए आपको सब आसान दिए हैं, और की, परंतु, क्योंकि, इसलिए, तो आपको यही शब्द उठा के हैं और नीचे भरने हैं। गांव के लायक, उसके बाद और होनहार बच्चों का चुनाव होता था। परीक्षा में मेरे अस्सी प्रतिशत अंक आए इसलिए मैं चुना गया। ऐसे आप यहाँ से ये जो शब्द हैं इनसे ही उठा के आपको इधर भरने हैं। आपको एग्ज़ाम में भी ऐसे ही पूछा जाएगा। समुच्चय का मतलब यह होता है दो वाक्यों को, दो वाक्यों को जोड़ना, और जो शब्द जुड़ता है वो समुच्चय शब्द होता है। अब यहाँ पर अगर हमने और लिखा तो जो और शब्द है, ये जो और शब्द है ये समुच्चय बोधक हुआ। ठीक है बच्चों। उसके बाद ये पर्यायवाची शब्द हैं, ये भी मैंने आपको पीडीएफ में इनके आंसर दिए हैं, जैसे घर, माँ, खुशी, ये आसान है। तो जो मैंने दिए हैं वही लिखना, ये कोई ज़रूरी नहीं है, आप अपना भी लिख सकते हो। ठीक है बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ आपको पाठ समझ में आ गया होगा। अगर नहीं भी आया है, आप एक बार अगर एक दो बार पाठ को ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको पूरा पाठ समझ में आ जाएगा। जब तक आप खुद नहीं पढ़ेंगे आपको समझ में नहीं आएगा। आप बार बार पढ़ें ताकि आपका रिवीजन भी हो जाए और आपका लेसन भी परफेक्ट जो है उसकी रीडिंग और लर्निंग दोनों हो जाए। तो ठीक है बच्चों, अपना ख्याल रखें, अपनी सेहत का, मम्मी पापा का कहना मानें और घर में रहें।